इस बार सिस्टम के कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट हमें देखने को मिले हैं जो कि सिक्योरिटी पैच से रिलेटेड है सभी डिवाइसेज के लिए, और अनदर यहाँ पे कैमरा ऐप का अपडेट आया है। तो चलिए चेकआउट करते हैं कि क्या कुछ हमें इस बार चेंज देखने को मिलता है सिक्योरिटी पैच के अंदर और साथ साथ कैमरा के अपडेट के अंदर। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो ये जो सिक्योरिटी पैच का अपडेट होने वाला है ना, ये सभी के Redmi, MI और Poco के डिवाइस के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि आपको कुछ अलग तरीके से अपडेट करना पड़ेगा क्योंकि ये MIUI का सिस्टम ऐप अपडेटर नहीं है, ये गूगल की तरफ से आया हुआ सिक्योरिटी पैच का अपडेट है। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे 1 जनवरी का अपडेट यहाँ पे दिखाई दे रहा था मुझे, लेकिन जैसे मैं इसे चेक करता हूँ तो यहाँ पे रिबूट का ऑप्शन आ जाता है, यानी रीस्टार्ट का, क्योंकि ये बहुत स्मॉल पैकेज में रहता है और पता भी नहीं चलता है भाई कि कितना केबी का ये डाउनलोड हुआ है या कितना MB का। बहुत ही जल्दी यहाँ पे रीस्टार्ट का ऑप्शन आ जाता है। और जैसे हम अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करेंगे, यहाँ पे जो गूगल का सिक्योरिटी ऐप है ना, वो अपडेट हो जाएगा लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच के साथ। और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ताकि आपके फ़ोन का सिक्योरिटी इंप्रूव होता रहे एवरी मंथ, ताकि है जो डेटा वगैरह इधर से उधर ना जाए। तो इसी तरीके से आपको भी अपने Redmi, MI और Poco के डिवाइस के अंदर चेक करना है। मे बी ये आपको आज ही के डेट में मिल जाएगा या 1-2 दिन बाद भी देखने को मिल सकता है। तो मैंने सिर्फ उसे यहाँ पे चेक किया है, लेकिन अभी तक रिबूट नहीं किया, इसलिए आप देखो यहाँ पे 1 जनवरी का ही दिखाई देता है। और यहाँ पे सिक्योरिटी अपडेट 8 मंथ का, जो कि इसके MIUI के वर्जन का सिक्योरिटी है। तो दो टाइप के अपडेट आते हैं, एक MIUI का और एक गूगल का, जो कि मैंने 1 डे पहले आपको एक वीडियो में बताया था कि क्यों हमारे अपडेट इतना लेट मिलता है, क्यों आजकल डिफेक्टिव प्रोडक्ट देखने को मिल रहे हैं, क्यों भाई कोई भी अपडेट आता है तो रोल बैक कर लिया जाता है, वो सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया था। और वही चीज़ यहाँ पे है, आपको एक MIUI का सिक्योरिटी अपडेट और एक गूगल का सिक्योरिटी ऐप अपडेट। अब यहाँ पे मैं चेक करूँगा तो देख सकते हो रीस्टार्ट का ऑप्शन है, और जैसे मैं इस पर रिबूट करूँगा कुछ देर में मेरा फ़ोन ऑन होगा और यहाँ पे जो 1 जनवरी था वो चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा फ़ोन है जो ऑन हो चुका है। अब मैं इसे अनलॉक करता हूँ। सेम इसी तरीके से आपको भी अपने फ़ोन के अंदर करना है, चाहे आपका MIUI 11 हो या 12 हो, सभी के ऊपर ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे हम आ जाते हैं अपने सिक्योरिटी स्टेटस के ऊपर। अब आप यहाँ पे देखोगे कि ये 1 अगस्त का यहाँ पे जो स्विच कर चुका है, तो डायरेक्ट जो जनवरी था वो अगस्त पे आ चुका है। तो यहाँ पे मे बी मेरे डिवाइस के लिए ये अगस्त का है, आपका सितंबर का हो सकता है, तो चेक कर लेना। तो देख सकते हो एक और अपडेट यहाँ पे आप शो कर दिया जो कि 23 MB के आसपास का था। तो काफ़ी ओल्ड यहाँ पे Google security patch था, इसलिए यहाँ पे 2 टाइम अपडेट देखने को मिला है। तो इस तरीके से आप जरूर चेक करना। अब इसे भी हम यहाँ पे डाउनलोड करेंगे तो जब यहाँ पे साइज थोड़ा बड़ा रहता है तो यहाँ पे आपको दिखाता है साइज, जब छोटा रहता है तो डायरेक्ट यहाँ पे रिबूट का ऑप्शन देखने को आपको मिलता है, यानी रीस्टार्ट का। तो इसे भी हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो ये डाउनलोड हो गया, अब इंस्टॉल अपडेट हो रहा है और फिर से यहाँ पे रीस्टार्ट का हमें साइन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे फिर से रिबूट हुआ। अब चलिए फिर से चेकआउट करते हैं और अब देखते हैं कि ये 1 अगस्त से कहाँ पे स्विच करता है। 1 जनवरी से अगस्त पे गया और अगस्त के बाद ये मे बी सितंबर पे हमारा स्विच कर जाएगा, क्योंकि अभी तक भाई अक्टूबर का सिक्योरिटी पैच हमें दिखाई नहीं दे रहा। तो देख सकते हो यहाँ पे 1 सितंबर अब दिखाई दे रहा है। अब मैं यहाँ पे दोबारा चेक करूँगा तब कोई भी चेक यहाँ पे शो नहीं करता। तो इस तरीके से आपका कोई भी ओल्ड सिक्योरिटी पैच होगा वो 1 सितंबर पे स्विच कर जाएगा। ये एवरी मंथ है जो रोल आउट किया जाता है, तो आप चेक कर लिया करो, अदरवाइज मैं नेक्स्ट टाइम से इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, अगर आपको चाहिए होगा तो कमेंट जरूर करना। अब आते हैं कैमरा ऐप अपडेट के ऊपर, ठीक है। तो अभी जो आप कैमरा यूज करोगे ना अपने फ़ोन के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट, जो कि आपका होगा 4.3, ठीक है। तो ये जो 4.3 है जिसमें आपको सारी चीज़ें पता है, लेकिन इसके बाद दो अपडेट आए हैं। एक तो आपका डिफ़ॉल्ट कैमरे का ही है और एक दूसरा है जो leica का है, जो कि भाई अलग फ़ोन में आया था Xiaomi के लेटेस्ट फ़ोन के अंदर, लेकिन हाँ वो भी आप अपने फ़ोन के अंदर यूज कर पाओगे, उसका भी अपडेट आया है, जो कि ये रहा हमारे पास 4.3 का ही ये अपडेट है। तो मे बी अगर आपका फ़ोन लेटेस्ट सॉफ्टवेयर पर रन कर रहा है तो ये leica का जो कैमरा अपडेट है ये आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल्ड ना हो, क्योंकि अगर आपका वर्जन डिफ़ॉल्ट वाला थोड़ा अपडेटेड है और leica का वर्जन थोड़ा सा डाउन साइड रहेगा तो अपडेट नहीं होगा। तो एक बार आप अपने कैमरे के ऐप को अनइंस्टॉल करके देखना, अगर अनइंस्टॉल होता है उसके बाद आपका leica काम करेगा। और हाँ, बहुत सारे लोगों का ये भी ओपिनियन आया था इस leica के कैमरे को अपडेट करने के बाद कि उनके कैमरे की क्वालिटी पहले से इंप्रूव हुई है, स्पेशली Mi 11X के यूजर्स के तरफ से ये ओपिनियन मुझे देखने को मिला था। तो आप भी एक बार चेक कर लेना कि अपडेट करने के बाद क्या क्वालिटी में इंप्रूवमेंट आता है या फिर नहीं। ऐसे तो बेसिकली कुछ ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं आना चाहिए, लेकिन हाँ कुछ कुछ डिवाइस के अंदर फ़र्क पड़ता है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि डॉक्यूमेंट्स का साइन आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है, प्रो का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे आप देखोगे कि जो कैमरा का साइन है ना वो थोड़ा डिफरेंट हो चुका है। यहाँ पे ऑटो जितने भी लिखे हुए हैं वो बॉक्स के अंदर आपको दिखाई देते हैं। डॉक्यूमेंट्स के अंदर आते हैं तो यहाँ पे जो 6x है, 1x है और 2x है ना, इसके ऊपर एक राउंड सर्कल है जो कर दिया गया है, जो कि हमें पहले देखने को नहीं मिलता था। साथ साथ ओरिजिनल यहाँ पे वाइट और यहाँ पे इनहेंस का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। वीडियो के अंदर भी सेम उसी तरीके से दिखाई देगा। और अगर हम टैप करते हैं तो कुछ इस तरीके से आपको इफेक्ट देखने को मिलता है। अगर हम फोटो के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे आपको रेड डॉट दिखाई देता है फोटो के नीचे, और इस पर हम फिर से टैप करें तो ये स्लाइडर आपको टॉप पे देखने को मिलता है। 1x 2x ये रेड में हो चुका है और ये आपको नीचे की ओर देखने को मिलता है। ऊपर टैप करें तो यहाँ पे भी देख सकते हो इसका जो UI का जो लुक है वो चेंज आपको यहाँ पे दिखाई देगा, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ पे वॉइस शटर भी आपको मिल जाता है, जो कि चीज करने पे कैमरा क्लिक करके देता है। तो ये भी काफ़ी अच्छा है, जहाँ से आप वॉइस कमांड की यूज करते हुए यूज कर पाओगे। पोर्ट्रेट के अंदर भी आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से साइन देखने को मिलता है, जहाँ पे आप अलग अलग फिल्टर्स वगैरह अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे भी आपको जो ब्यूटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाता है। नाइट मोड भी सेम उसी तरीके से है। और मोर के अंदर का आप देख सकते हो UI पूरा का पूरा आपको चेंज यानी डिफरेंट देखने को मिलता है। और जो डिफॉल्ट पहले वाला कैमरा था ना, उसके यहाँ पे 4 डॉट पे क्लिक करने के बाद इसका जो प्रीव्यू थोड़ा डिफरेंट होता था टाइल्स के रूप में, जबकि यहाँ पे ऐसा कोई भी टाइल्स आपको देखने को नहीं मिलता। तो ये टोटल चेंज आपको दिखाई देता है कैमरा का, जो कि leica का है। अब बात करते हैं डिफॉल्ट वाला अपडेट का कि उसमें क्या चेंज हमें देखने को मिलता है। तो अगर आपने leica का अपडेट कर रखा है उसके बाद भी आपका जो नया वाला अपडेट है ना वो हो जाएगा, क्योंकि वो बिल्कुल ही लेटेस्ट अपडेटेड वर्जन है, तो उसमें आपको दिक्कत नहीं आएगा। बट चाहो तो आप अनइंस्टॉल करके फिर से नया वाला इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये रहा हमारा लेटेस्ट जो कि 4.5, क्योंकि हम जो यूज कर रहे थे वो 4.3 था और leica का भी जो अपडेट आया वो है 4.3, बट ये जो कैमरा है ये हमारा 4.5 है। और हाँ, ये कैमरा मे भी आपके एंड्रॉयड 12 पे ही काम करे, एंड्रॉयड 11 पे काम नहीं करेगा। तो एक बार चेक जरूर कर लेना कि काम करता है या नहीं, और एंड्रॉयड 10 पे तो ट्राई ही मत करना। और हाँ, नहीं काम करता है तो उसे अनइंस्टॉल भी कर सकते हो, टेंशन लेने की बात नहीं है, मैं बताऊँगा कैसे अनइंस्टॉल करना है।
तो ये यहाँ पे अपडेट हो जाने के बाद इसे आप ओपन करोगे तो देख सकते हो पहले वाले ही लुक पे आ चुका है, बट हाँ यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हो चुका है और लाइका का यहाँ पे लुक चला गया है, क्योंकि ये सारे एक ही ऐप के ऊपर इंस्टॉल होते हैं जो कि डिफॉल्ट कैमरा है, कोई थर्ड पार्टी नहीं है, इसलिए अलग ऐप क्रिएट नहीं होता है कैमरे का। तो यहाँ पे आप देखोगे डॉक्यूमेंट्स का साइन आपको नीचे देखने को मिलता है। यहाँ पे आप देखोगे कि ओरिजिनल, वाइट और इनहेंस का है जो शेप ये चेंज हो चुका है, जबकि लाइका में थोड़ा डिफरेंट देखने को मिल रहा था। और यहाँ पे भी डॉक्यूमेंट्स आपको देखने को मिलता है, प्रोमो देखने को मिलता है, और यहाँ पे जो कैमरा का है ना साइन, ये भी यहाँ पे चेंज हो चुका है। डॉक्यूमेंट्स पे आते हैं तो यहाँ पे आपको 1x 2x देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके से। और वीडियो पे भी आते हैं तो कुछ उसी तरीके से नज़र आता है। फोटो के ऊपर आके इसे टैप करें तो इसका जो आपको रेड देखने को मिला था ना लाइका में, अब यहाँ पे वाइट आपको देखने को मिलता है। तो कुछ इस तरीके से आपको बदलाव दिखाई देगा। साथ साथ पोर्ट्रेट में भी वो इसी तरीके से इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। अनदर नाइट में भी सेम चीज़ रहेगी। और ऊपर आते हैं तो सेम डिफॉल्ट वाला यहाँ पे सेटिंग का लुक हमें दिखाई देता है। और मोर पे टैप करने के बाद इसका प्रीव्यू देख सकते हो पहले जैसा ही आ चुका है। और इस 4 डॉट पे क्लिक करेंगे तो ये टाइल्स के रूप में पहले जैसा ही शो कर रहा है। तो ज़्यादा तो चेंज नहीं हुआ, बट हाँ इसके फॉन्ट्स के अंदर थोड़ा सा बदलाव आ चुका है। और थोड़े से जो यहाँ पे सर्च वाले जो ऑप्शन थे ना और जूम वाले ऑप्शन, ये थोड़े ऊपर और नीचे जो जा चुके हैं, इससे ज़्यादा यहाँ पे चेंज नहीं हुआ। लेकिन हाँ, जब भी आप कैमरा ऐप अपडेट करते हो ना तो एक बार जरूर अपने ओल्ड कैमरा और नए वाले कैमरा अपडेट के बाद पिक्चर क्वालिटी में क्या डिफरेंट रहता है वो चेक करना और कमेंट करके बताना कि क्या आपको सिमिलर देखने को मिला या कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिला। अगर इंप्रूवमेंट देखने को मिला तो काफ़ी अच्छी बात है, और डाउन साइड जाता है तो आप अनइंस्टॉल कर दो, क्योंकि कैमरा ऐप का अलग से अपडेट हमें देखने को नहीं मिलता। जब भी कोई भी MIUI का सिस्टम ऐप अपडेट यहाँ पे नजर आता है ना, तो उस अपडेट के अंदर ही कैमरे का APK है जो इनबिल्ट रहता है, इसलिए हमें कभी भी सिस्टम ऐप अपडेट के अंदर सारी चीज़ों का अपडेट नजर आता है, बट कैमरे का अपडेट कभी नजर नहीं आता। लेकिन ये जो कैमरा है ना, ये सिस्टम के अपडेट के अंदर से ही निकाल के बाहर लाया गया है, यानी भाई इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाला काम यहाँ पे किया गया है। तो भाई आप अपडेट कर लेना, दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन आपको लगता है भाई ये थर्ड पार्टी कैमरा है, मेरा कैमरा खराब हो जाएगा, तो भाई ये थर्ड पार्टी नहीं है, ये ऑफिशियल कैमरा ही है जो कि आप अपडेट कर सकते हो और कैमरा ख़राब होने पे कोई भी इफेक्ट नहीं डालने वाला है। फिर भी आपको टेंशन है, रिस्क लगता है, तो आप अपडेट मत करना, ये आपके ऊपर होने वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि अनइंस्टॉल का साइन दिखाई दे रहा है। मे बी किसी भी फ़ोन के अंदर आप इसे ओपन करो या क्रैश कर जाए, काम ना करे, तो सिंपली लॉन्ग प्रेस करो, अबाउट पे जाओ और यहाँ पे अनइंस्टॉल कर दो। अब आपके फ़ोन के अंदर जो डिफ़ॉल्ट कैमरा था ना वो वापस से आ जाएगा, जो कि 4.3 वाला था, देख सकते हो। तो यहाँ पे जो लाइका मैंने अपडेट किया, उसके बाद यहाँ पे नया वाला अपडेट किया, वो दोनों अनइंस्टॉल हो चुके हैं और डिफ़ॉल्ट वाला यहाँ पे आ चुका है। अब आप देखोगे कि पूरा लुक है जो पहले जैसा हो चुका है। यहाँ पे प्रो मोड है, डॉक्यूमेंट्स हट चुका है, यहाँ पे साइड में आ चुका है डॉक्यूमेंट्स वगैरह का ऑप्शंस, और इनके बीच का जो गैपिंग है ये भी फिर से पहले जैसा ही है जो हो चुका है, जो कि लाइका और नया वाला कैमरे में काफ़ी क्लोज देखने को मिल रहा था। तो यही टोटल अपडेट आए हैं हमारे सिस्टम की तरफ से, हमारे Redmi और MI और Poco की तरफ से, जो कि I hope कि आपको पसंद आएंगे। इनमें से कैमरा अपडेट शायद आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट ना रहे, लेकिन हाँ ये जो सिक्योरिटी ऐप वाला अपडेट है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और इसे आप मिस मत करना, कर लेना ज़रूर, ठीक है। और इस सिक्योरिटी ऐप के अपडेट के ऊपर आपको एवरी टाइम वीडियो चाहिए या नहीं, कमेंट जरूर करना, क्योंकि गूगल सिक्योरिटी ऐप अपडेट के ऊपर मैं पहली बार वीडियो लेके आ रहा हूँ, तो आपका ओपिनियन रहा तो कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। बाय, और प्लीज़ शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ।